आपका स्वागत है, मैं हर्षाद अली Current Affairs 2022 की इस क्लास में। आज हम अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार इंटरनेशनल अवार्ड्स को डिस्कस करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों में सर्वोच्च सम्मान या सबसे बड़ा पुरस्कार विश्व में माना जाता है नोबेल पुरस्कार। उसके बाद हम Ramon Magsaysay, Pulitzer Prize, Grammy award, Oscar award और मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स कुछ टाइटल्स भी हैं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हैं। आज की क्लास में यहाँ डिस्कस करेंगे और यहाँ से डेफिनेटली आपको प्रश्न तीन से चार प्रश्न ही देखने को मिल जाते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। तो हमने आपको 2022 के Current Affairs का किस तरह से हम अपनी कैटेगरी वाइज क्लासेस को शुरू करेंगे, तो उसमें आज हम पहले ही डिस्कस करेंगे अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों को। तो पुरस्कारों की एक झलकी देख लेते हैं कि कौन-कौन से पुरस्कार आज हम पढ़ेंगे। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों में हम बात करेंगे नोबेल पुरस्कार की। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई और वर्ष 2021 में नोबेल पुरस्कार किसको दिए गए। अगला हम बात करेंगे रमन मैग्सेसे पुरस्कार की। इसके बाद हम बात करेंगे पुलित्जर प्राइज़ की, मैन बुकर अवार्ड की। ठीक है, ये सारे अवार्ड हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। चलिए, इसके बाद मैन बुकर प्राइज़ के बाद में ऑस्कर अवार्ड आएगा, ऑस्कर के बाद आएगा ग्रैमी पुरस्कार। तो ऑस्कर अवार्ड, फिर ग्रैमी पुरस्कार, मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड, इस तरह से हम इन टॉपिक्स को पढ़ेंगे आज की इस क्लास में। तो सबसे पहले हम देखेंगे विश्व का सर्वोच्च सम्मान और सबसे बड़ा सम्मान, इसको नागरिक सम्मान कहेंगे हम। ठीक है, तो ये कौन सा है? इस सम्मान का नाम है नोबेल पुरस्कार। चलिए इसको देख लेते हैं। नोबेल पुरस्कार जो है स्वीडन के एक वैज्ञानिक हुए हैं, स्वीडन के एक वैज्ञानिक हुए हैं जिनका नाम है अल्फ्रेड नोबेल। ठीक, ये डायनामाइट के आविष्कारक थे। याद रखिएगा, डायनामाइट के आविष्कारक का नाम आपसे पूछ लेता है परीक्षा में। तो डायनामाइट के आविष्कारक कौन हुए? ये थे अल्फ्रेड नोबेल। इन्हीं की याद में ही हर वर्ष ये पुरस्कार दिए जाते हैं। जब इन पुरस्कारों को शुरू किया गया था तो इनको केवल पांच क्षेत्र में ही दिया जाता है, दिया जाता था जब इनको शुरुआत किया गया था। ठीक, तो याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार, सबसे पहला ही प्रश्न जो बनता है नोबेल पुरस्कार पर वो ये बनता है, नोबेल पुरस्कार आपसे ऐसे पूछेगा कि विश्व का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है। तो याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार विश्व का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नोबेल पुरस्कार विश्व का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। क्लियर हुआ? नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो ये भी याद रहे, नोबेल पुरस्कारों की जो शुरुआत की गई थी वो किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1901 में की गई थी। नोबेल पुरस्कार देने कब शुरू किए गए थे? वर्ष 1901 में अल्फ्रेड नोबेल, जो कि स्वीडन के एक वैज्ञानिक थे, इनकी याद में। और यही थे डायनामाइट के आविष्कारक। याद रखिएगा, एक डायनामाइट क्या है? एक विस्फोटक है। ठीक है, डायनामाइट के आविष्कारक आपसे पूछता है तो डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? अल्फ्रेड नोबेल थे। ठीक, शुरुआत में जब वर्ष 1901 में इन पुरस्कारों को दिया गया तो कुल पहले ये पाँच क्षेत्रों में दिए जाने शुरू किए गए। अब आप कह रहे होंगे कि वर्तमान में तो ये पुरस्कार हैं, ये छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं। बिल्कुल, वर्तमान में ये पुरस्कार छः क्षेत्रों में ही दिए जाते हैं, लेकिन हम पहले बात करेंगे, शुरुआत से ही बात कर रहे हैं, तो वर्ष 1901 के एक की बात अगर हम करें तो ये भौतिकी, ये पाँच क्षेत्र में पहले हम बात करेंगे। जो पहले वर्ष ही दिए गए थे वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं, जो पहले साल पुरस्कार दिए जाते हैं वो परीक्षा में पूछ लेता है, इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये फिजिक्स के क्षेत्र में दिया जाता था, रसायन के क्षेत्र में, चिकित्सा के, साहित्य के और शांति के। इसमें एक छठा फील्ड जो है इकोनॉमिक्स है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो यहाँ तक बात करेंगे पहले, अगर आपसे पूछा जाए फिजिक्स, फिजिक्स के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान कौन सा है, तो आप फिजिक्स के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान कौन सा है तब भी आप उत्तर कर पाएंगे आसानी से। फिजिक्स के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान नोबेल पुरस्कार ही हैं। ऐसे ही केमिस्ट्री में है, ठीक। तो भौतिकी के क्षेत्र में जो पहला नोबेल किसको मिला था, फिजिक्स में जो पहला नोबेल पाने वाले कौन थे, ये विलियम कॉनरेड रॉन्टजन थे, विलियम रॉन्टजन थे, ठीक है, क्लियर हुआ। केमिस्ट्री के फील्ड में, रसायन के क्षेत्र में जो पहला नोबेल पुरस्कार जिनको मिला था वो कौन थे, इंपॉर्टेंट है एकदम, ठीक है, जो थे हेनरिकस वॉन्टहॉप, हेनरिकस वॉन्टहॉप थे, ठीक। अगला है चिकित्सा के क्षेत्र में जो मिला था इनको थे, ये थे वॉन बेरिंग, ठीक, वॉन बेरिंग। और जो साहित्य के क्षेत्र में थे सुली प्रुधोम थे, सुली प्रुधोम थे। और शांति के लिए हेनरी डुनांट को मिला था, ठीक, शांति के क्षेत्र में हेनरी डुनांट को मिला था। तो ये पांच फील्ड में ही दिए गए थे पहले वर्ष। पहले वर्ष का मतलब है जब ये प्रथम बार दिए थे, ठीक। अब अब बात कर लेते हैं कि छठा वाला कब जोड़ा गया, क्योंकि वर्तमान में तो अगर आपसे पूछे कि वर्तमान में कुल कितने क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, तो वर्तमान में कुल छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं, ठीक है। और ये जो छठा छठा फील्ड है इसको उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है प्रथम बार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया। और ये जो है भाई उन्नीस सौ, एक साल पहले उन्नीस सौ अड़सठ में जो स्वीडन का केंद्रीय बैंक है, स्वीरिक्स रिक्स बैंक है, इसकी तीन सौवीं वर्षगांठ थी। इसके अवसर पर यह अनाउंस किया गया था कि अगले वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में भी क्या दिए जाएंगे, नोबेल पुरस्कार दिए जाएंगे। तो पहले अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर में पहले पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन हुए, रैगनर फ्रिस्क और जॉन टिनबर्गन हुए। इन्होंने आर्थिक प्रक्रियाओं, इन्होंने क्या किया, आपसे कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि किस विषय के लिए इनको मिला, तो आर्थिक प्रक्रियाओं के विश्लेषण के लिए गतिशील मॉडल इन लोगों ने बनाया था, ठीक, इसी के लिए इनको मिला था। ये हो गया, आगे हम बात कर लेंगे। अब देखिए ये हो गया, तो नोबेल वर्ष उन्नीस से नोबेल फाउंडेशन के द्वारा प्रत्येक वर्ष छः क्षेत्रों में पुरस्कार दिए जाते हैं और ये पुरस्कार जो होते हैं छः क्षेत्रों में ये विश्व के सर्वोच्च पुरस्कार कहे जाते हैं। ठीक है, तो याद रखिए कौन कौन से, आपसे ही पूछ लेता है कि कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं, कौन कौन से हैं। शांति के क्षेत्र में, साहित्य, शांति मतलब पीस के क्षेत्र में, साहित्य लिटरेचर के क्षेत्र में, भौतिकी फिजिक्स के क्षेत्र में, रसायन केमिस्ट्री के क्षेत्र में, चिकित्सा मेडिसिन के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिए जाते हैं। क्लियर हुआ? चलिए अब इन पुरस्कारों में कुछ ऐसे रेसिपिएंट हुए हैं बड़े खास जिन पर प्रश्न बहुत अच्छे फ्रेम होते हैं। मैरी क्यूरी का नाम आपने सुना होगा, रेडियो एक्टिविटी की खोज की गई थी, ठीक। तो मैरी क्यूरी जो थी ये एक भौतिकविद भी थी, ठीक है, और ये रसायन शास्त्री भी, यानी दोनों फील्ड से थी ये, फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों से। आपने पढ़ा होगा जो मैरी क्यूरी हैं या मैडम क्यूरी, और जो उनके पति थे पीरे, जो पियरे क्यूरी थे, इन दोनों ने क्या किया था, 1898 में पोलेनियम नाम के महत्वपूर्ण एलिमेंट की खोज की थी, पोलेनियम की खोज की गई थी इनके द्वारा। तो विज्ञान की जो दो शाखाएँ हैं जिसमें भौतिकी और रसायन, इन दोनों क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली मैरी क्यूरी पहली महिला वैज्ञानिक हुई, ठीक है। और आगे चलकर भी अगर हम मैरी क्यूरी की बेटियों की बात करें, इनको भी नोबेल प्राइजेस मिले हैं। इनके नाम भी बड़े ज़रूरी हैं क्योंकि जब मैरी क्यूरी इतनी महान थी, ये भी दो बार नोबेल पुरस्कार जीत चुकी थी दो फील्ड में, तो इनकी बेटियों का भी याद रखना ज़रूरी है। इनकी जो बड़ी बेटी थी आयरीन थी, उसको 1935 में रसायन के क्षेत्र में ही मिला था, और इनकी छोटी बेटी थी ईव, इनको इनको 1965 में मिला था, शांति के लिए नोबेल मिला था। क्लियर हो गया होगा। चलिए ये हो गए। और अब वर्तमान की हम बात कर लेंगे। वर्तमान में जो नोबेल प्राइज़ हैं, वर्तमान में जो नोबेल प्राइज़ यानी वर्ष 2021 में दिसंबर के महीने में ये डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे फिजिक्स में नोबेल प्राइज़, तो पिछला लेटेस्ट हमारे पास कौन सा रहेगा, वर्ष 2021 का। हर साल दिसंबर में ये, अक्टूबर में घोषणा हो जाती है, दिसंबर में ये दिए जाते हैं। तो याद रखिएगा भौतिक में जो नोबेल पुरस्कार मिला था वो तीन व्यक्तियों को एक साथ मिला है। मैक्सिमम ये तीन जो नोबेल पुरस्कार हैं ये मैक्सिमम तीन व्यक्तियों को दिया जा सकता है, ठीक। दो सियुकोरो मनाबे हैं, इनको दिया गया था, सियुकोरो मनाबे हैं, क्लास हजलमैन हैं और पेरिसीक हैं, इन तीनों व्यक्तियों को मिला था। इन्होंने खोज की थी जटिल भौतिक प्रणालियों की हमारी समझ में अभूतपूर्व योगदान देने के लिए, ठीक। क्लियर हुआ? चलिए आगे हम बात कर लेते हैं, आगे बात करेंगे रसायन के क्षेत्र में, ठीक है। आगे रसायन के क्षेत्र में फिजिक्स में देख लिया, अब रसायन में देखेंगे तो रसायन में भी तीन लोगों को कंबाइंडली दिया गया है। बेंजामिन सूची, ठीक है, बेंजामिन लिस्ट है ये, सूची नहीं है ये, ये बेंजामिन लिस्ट नाम होगा इनका। डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन को मिला है, तो इन्होंने असममित ऑर्गेनो कैटालिसिस के विकास के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे दो फील्ड में ये डिस्कस कर लिए, 2021 के हैं ये। अब हैं फिजियोलॉजी के। फिजियोलॉजी के कंबाइंडली दो डॉक्टर्स को मिला है, डेविड जूलियस को और अर्देम पटापाउटियन को मिला है। तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स और उनकी खोज के लिए ये दिया गया है इनको।
तीन क्षेत्र में हो गया है। अब चौथे क्षेत्र में हम बात करेंगे नोबेल शांति पुरस्कार से पहले। चलिए, साहित्य के क्षेत्र में इंपॉर्टेंट है। साहित्य के क्षेत्र में जो मिला है वो किसको मिला है? अब्दुल रज्जाक गुरनाह को। अब्दुल रज्जाक गुरनाह को मिला है उपनिवेशवाद के प्रभाव और संस्कृति महाद्वीपों के बीच की खाई में शरणार्थियों के भाग्य के उनके अडिग और करुणा में प्रवेश के लिए। ठीक है, ये ये किसमें है? ये इनकी साहित्य में आप जानते हैं राइटिंग के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो इनको मिला है। आगे हम बात करेंगे, पांचवा फील्ड है अपना। पांचवा फील्ड देखिए, नोबेल शांति पुरस्कार ये मारिया रेसा को मिला है, दो व्यक्तियों को दिया गया, मारिया रेसा है और दमित्री आंद्रेविच मुराटोव को मिला है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए इनको दिया गया है। ठीक है, आगे बात करेंगे तो ये कुल मिलाकर पांच फील्ड हो गए और एक फील्ड और बचता है हमारे पास में, जिसमें हम बात करेंगे नोबेल अर्थशास्त्र का। ठीक है, तो डेविड कार्ड हैं एक व्यक्ति इसमें, डेविड कार्ड हैं और जोशुआ डी एंग्रिस्टी हैं और इम्बेनस हैं। इनको दिया गया है किस फील्ड में? ये दिया गया है अर्थशास्त्र में। ठीक, अब आगे बात करते हैं, आगे हम अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों में अगला पुरस्कार डिस्कस करेंगे, ये है रमन मैग्सेसे पुरस्कार। तो रमन मैग्सेसे जो पुरस्कार हैं, इस पुरस्कार की अगर हम बात करें तो ये बिल्कुल ऐसा ही पुरस्कार है कॉन्टिनेंट में अगर हम देखें तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया का सर्वोच्च पुरस्कार है। अगर हम नोबेल पुरस्कार की बात कर रहे थे तो नोबेल पुरस्कार जो है वो विश्व के सर्वोच्च पुरस्कार हैं। ऐसे ही जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार हैं, जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार हैं वो एशिया का सर्वोच्च पुरस्कार है। ठीक है, तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। तो इससे पहले तो हमें नोबेल पुरस्कार पढ़ना था, इसलिए हमने वो डिस्कस किया। ये जो है एक्चुअली जो फिलीपींस के पहले राष्ट्रपति हुए, पहले नहीं, फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रीय पूर्व राष्ट्रपति हुए थे रमन मैग्सेसे, और ये सातवें राष्ट्रपति थे। इनकी मृत्यु सत्तावन में हुई थी, उन्नीस सौ सत्तावन में। फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति थे, इन्हीं की याद में रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। क्लियर हुआ? और ये पुरस्कार उन्नीस सौ अट्ठावन से हर साल विजेताओं को दिया जाता है। इकतीस अगस्त को इसको पेश किया जाता है फिलीपींस की राजधानी मनीला में। ऐसे लोगों को दिया जाता है जो एशिया के लोग और पेशे में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो, सार्वजनिक प्रशंसा प्राप्त किए बिना दूसरों की स्वतंत्र भाव से इन्होंने सेवा की हो, तो उन्हीं को दिया जाता है। पहले अगर हम बात करें जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार था वो इन श्रेणियों में दिया जाता था उन्नीस सौ अट्ठावन से दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ के बीच में। कौन-कौन से क्षेत्र थे ये? इसमें सरकारी सेवाओं के लिए, सार्वजनिक सेवा के लिए, सामुदायिक नेतृत्व के लिए, पत्रकारिता, साहित्य, रचनात्मक संरचना, संचार कला के लिए, शांति और अंतर्राष्ट्रीय समझ के लिए, और आपातकालीन नेतृत्व यानी इमरजेंट लीडरशिप के लिए, आपातकालीन नेतृत्व के लिए। ठीक, अगर हम बात करें आपातकालीन नेतृत्व की, जो छठी कैटेगरी है, अब इमरजेंट जो लीडरशिप है इसके तहत पुरस्कार जो है चालीस वर्ष या उससे कम उम्र के लोगों को ही दिया जाता है जिन्होंने अपने समुदाय में बहुत सारे परिवर्तन लाए होते हैं। ठीक, ये क्लियर हुआ।
और रमन मैग्सेसे विजेताओं की सूची पर हम बात कर लेंगे तो इसमें कौन-कौन से व्यक्ति हैं, रमन मैग्सेसे पुरस्कार के विजेताओं की सूची क्या-क्या है। 2019 में म्यांमार से, म्यांमार के जो है एक तरीके से 2019 में जो मिला था इनको, देखिए यहाँ पर हम जो डिस्कस करेंगे अभी लेटेस्ट वाले हमारे पास में हैं 2019, 2021 और 20 में ये पुरस्कार महामारी के कारण रद्द हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पर हम 21 वाले डिस्कस करेंगे। ठीक है, I think इधर चलिए 2021 वाले लेटेस्ट है हमारे पास। तो पाकिस्तान के मोहम्मद अमजद साकिब हैं, पाकिस्तान के मोहम्मद अमजद साकिब हैं, इनको मिला है। बांग्लादेश के फिरदौसी कादरी हैं, 2021 का इनको मिला है। दक्षिण पूर्व एशिया के स्टीवन मुंशी है, इनको मिला है। फिलीपींस के रॉबर्टो बैलोन, इनको मिला है। तो एक से अधिक व्यक्तियों को भी ये दिए जाते हैं। तो चार व्यक्तियों को मिला है 2021 में। और 2019 में अगर देखो तो हमारे देश से भी एक व्यक्ति को मिला था, वो कौन है? भारत के पत्रकार हैं ये, न्यूज़ एंकर रवीश कुमार को। ये आपको याद होगा, तो ये प्रश्न भी आपसे पूछ सकता है। ठीक है, बाकी याद रखें न रखें आप इतना ज़रूर याद रखेंगे। पुलित्जर प्राइज़ की बात करते हैं तो ये पुलित्जर प्राइज़ जो हैं ये समाचार पत्र हैं, जैसे पत्रिकाएं होती हैं, ऑनलाइन पत्रिकाएं हैं, साहित्य हैं, संगीत हैं, इन क्षेत्रों में अगर उत्कृष्ट कोई रचना है, ठीक है, उसके क्षेत्र में जाता है। तो अब आप कहेंगे कि पत्रकारिता के क्षेत्र में सबसे बड़ा जो सम्मान है वो कौन सा है? पुलित्जर प्राइज़ है। पत्रकारिता के क्षेत्र में विश्व स्तर पर सबसे बड़ा पुरस्कार जो है वो पुलित्जर प्राइज़ है। इस पुरस्कार की स्थापना 1917 में की गई थी। ठीक है, हंगरी के प्रसिद्ध समाचार जो प्रकाशक थे वो जोसेफ पुलित्जर थे, उनके ही नाम पर। कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा इस पुरस्कार को दिया जाता है। और भारत की तरफ से जो प्रथम भारतीय हुए इनको जो है अठारह में गोविंद बिहारी लाल पुलित्जर पाने वाले पहले भारतीय हुए। भारत के अन्य लोग हैं, झुम्पा लाहिरी को 2000 में मिला था, गीता आनंद को 2003 में, सिद्धार्थ मुखर्जी को 2011 में और विजय शेषाद्री को 2014 में मिला था। ठीक है, पुलित्जर प्राइज क्लियर हुआ। चलिए अब यहाँ पर देख लीजिए 2000, यहाँ पर देख लीजिए लेटेस्ट 2022 में किसको दिया गया है। ठीक, तो फीचर फोटोग्राफी की कैटेगरी में दिया गया है ये किसको? अदनान आबिदी को, सना इरशाद मट्टू को, अमित दवे और दिवंगत दानिश सिद्दीकी को। सार्वजनिक सेवा के लिए किसको दिया गया है ये? वाशिंगटन पोस्ट को दिया गया है। ठीक, और एक उपन्यास इसको भी मिला है नेतन्याहूस, ठीक है, जोशुआ को, जोशुआ कोहिन द्वारा लिखित है, इसको मिला है। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज़ के बारे में आपने ज़रूर पढ़ा होगा, इंटरनेशनल बुकर प्राइज़, इसको पहले मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के रूप में जाना जाता था और अब इसको क्या किया गया है कि यूनाइटेड किंगडम इसको जो है डिस्ट्रीब्यूट करता है। ये अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है ये भी, तो ये क्या है, साहित्यिक पुरस्कार है। 2005 से अगर देखें किसी भी जीवित लेखक को, ठीक है, उसके काम के लिए ये दिया जाता है, ठीक। तो अंग्रेजी में, जो अंग्रेजी में प्रकाशित या आमतौर पर अंग्रेजी में जो अनुवादित उपन्यास या बुक्स होती हैं उनके लिए दिया जाता है। तो प्रथम, प्रथम मैन बुकर प्राइज़ किसको दिया गया था? ये थे इस्माइल कादरे, अल्बानिया के लेखक थे इस्माइल कादारे, इनको मिला। और 2022 का याद रखिएगा वो भारत से मिला है किसी को, एक भारतीय लेखिका हैं गीतांजलि श्री, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिए। भारतीय लेखिका हैं गीतांजलि श्री और इन्होंने किताब लिखी थी सैंड के मकबरे, रेत के मकबरे। इस किताब का अमेरिकी में अनुवाद किया गया, इंग्लिश में अनुवाद किया गया डेजी रॉकवेल के द्वारा, ठीक है। इसके लिए इनको क्या मिला है? बुकर प्राइज मिला है। क्लियर रहेगा? चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब है ऑस्कर पुरस्कार। ऑस्कर पुरस्कारों की अगर हम बात करें तो हम अलग-अलग फील्ड में सर्वोच्च पुरस्कारों की बात कर रहे हैं। तो इसमें सिनेमा जगत की अगर हम बात करें, सिनेमा जगत में विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार है ऑस्कर पुरस्कार। और भारत में सिनेमा जगत में सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा होता है? वो रहता है आपका दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। तो ऑस्कर पुरस्कारों को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, एकेडमी अवार्ड्स के नाम से या अकेडमी पुरस्कार के नाम से। और वर्तमान में जो दिए गए हैं अभी लेटेस्ट पुरस्कार वो 2022 के दिए गए हैं और ये चौरानवे में पुरस्कार थे। इसको पेश कौन करता है? इसको पेश करता है ऑफ मोशन पिक्चर्स, ठीक है, pictures and arts and sciences, ठीक है। इस पुरस्कार को चलिए अब इस पुरस्कार के विजेता, जो लेटेस्ट विजेता है उन पर ज़्यादा ये प्रश्न बनता है। तो इस पुरस्कार 2022 की ऑस्कर अवार्ड विनिंग मूवी कौन सी है? 2000 की ऑस्कर मूवी जो बेस्ट फिल्म कौन सी है? कोडा है। और बेस्ट एक्ट्रेस, बेस्ट एक्ट्रेस के लिए जो अवार्ड दिया गया है ऑस्कर, वो मिला है जेसिका चेस्टेन को। इनकी एक फिल्म है the eyes of Tammy Faye के लिए। The power of the dog के लिए जो जैन कैंपियन है इनको सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है। बेस्ट एक्टर का रोल के लिए किसको मिला है? विल स्मिथ को मिला है, king of research, king research के लिए, ठीक है, किंग रिचर्ड के लिए। चलिए ये हो गया है। अब अगले पुरस्कार की बात करते हैं। अब है ग्रैमी पुरस्कार। ग्रैमी पुरस्कार याद रखिएगा विश्व में संगीत के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार यही है, ठीक। विश्व में संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है ग्रैमी अवार्ड। तो संगीत उद्योग में उपलब्धियों के लिए पहला ग्रैमी पुरस्कार दिया गया था 1959 में। एक ये प्रश्न बनता है और ये एक ये बनता है, ठीक है। लेटेस्ट देखेंगे, लेटेस्ट 2022 वाले में किस किस को मिला है, काफ़ी सारी कैटेगरी में दिया जाता है, बस एक याद रखिएगा संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है ये। तो इसमें 3 से 4 मैं यहाँ डिस्कस करूंगा। जैसे एल्बम ऑफ द ईयर के लिए ग्रैमी पुरस्कार जॉन बैटिस्ट को मिला है वी आर के लिए। सर्वश्रेष्ठ संगीत वीडियो फ्रीडम नाम की है, टाइटल है उसका, जॉन बैटिस्ट की है ये भी। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर है लीव द डोर ओपन, ये ब्रूनो मार्स और एंडरसन को मिला है। और सर्वश्रेष्ठ संगीत फिल्म कौन सी है? समर ऑफ द सोल, इनको मिला है इसके लिए। तो ये ग्रैमी पुरस्कार की बात हो गई। ग्रैमी के बाद हम बात करेंगे मिस वर्ल्ड की।
मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स में से एक टाइटल अक्सर परीक्षा में आपकी पूछ लिया जाता है। तो मिस वर्ल्ड की एक बारे में बात करें, मिस वर्ल्ड सबसे पुरानी चलने वाली अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रति-, प्रतियोगिता है ये। वर्तमान मिस वर्ल्ड जो है पोलैंड की, कौन है वर्तमान में? पोलैंड की करोलिना बिलावस्का है, ठीक। तो प्रथम अगर हम पीछे बैकग्राउंड में जाएं, पहली मिस वर्ल्ड कौन रही? पहली मिस वर्ल्ड कीकी, कीकी हक्सन थी, ठीक है, कीकी हंसन थी स्वीडन की, याद रखिएगा। प्रथम मिस वर्ल्ड कौन थी? कीकी हंसन। और अगर हम देखें भारत से मिस वर्ल्ड कौन रही थी, भारत में अगर पहले व्यक्ति की बात करें जो मिस वर्ल्ड रही वो थी ऐश्वर्या राय। उसके बाद मिस वर्ल्ड बनी नाइन, ये 94 में बनी थी और 97 में भारत की तरफ से डायना हेडन बनी थी। मिस वर्ल्ड 1999 में युक्ता मुखी बनी थी। मिस वर्ल्ड 2000 में जो है वो प्रियंका चोपड़ा बनी थी। और मिस वर्ल्ड ही 2007 में, 2017 में मानुषी छिल्लर बनी थी, ठीक है। और 2021 में करोलिना बिलावस्का पोलैंड की हैं ये, ये याद रखिएगा। लेटेस्ट हैं हमारे पास, जैसे ही 2022 का आएंगे तो उनको भी अपडेट करेंगे। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं, मिस यूनिवर्स का खिताब भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। प्रथम मिस यूनिवर्स का जो खिताब है उन्नीस सौ बावन में मिला था, ये, ये फिनलैंड की जो है आर्मी कुसैलो को दिया गया था। उन्नीस सौ चौरानवे में भारत में बात करो तो भारत में जो सुस्मिता सेन है ये भारत की पहली, भारत की तरफ से बनने वाली पहली मिस यूनिवर्स थी। वर्ष 2000 में जो है लारा दत्ता बनी थी, ठीक है। और अब 20 साल के बाद मिस यूनिवर्स 2021 में कौन बनी? सत्तरवीं मिस यूनिवर्स हरनाज संधू। ये 2021 तक का डेटा है आपके पास, ठीक है, लेटेस्ट है 2022 का। तो जब ये अनाउंसमेंट होगी 2022 की तो हम उसमें ऐड कर लेंगे। क्लियर हो गया होगा ये आपके लिए। तो ये सारे अवार्ड्स हमने डिस्कस कर लिए अंतर्राष्ट्रीय। अब हमारे पास जो अवार्ड बचते हैं वो बचेंगे हमारे पास, अ, राष्ट्रीय पुरस्कार जो भारत में दिए जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले सेशन में हम उनको कवर कर लेंगे। Thank you so much.